गुजरात में ऐसा क्या राज छिपा है दोनों लोगों का कि गुजरात में इतनी ताकत लगा रहे हैं गली-गली कूचे-कूचे घूम रहे हैं को बांडों की संख्या लगता काफी ज़्यादा है है आज हालत यह है कि चार-चार मुख्यमंत्री दूसरे रज्जों से आये हुए हैं एक दरजन से ज़्यादा केंद्रिय मंत्री यहां पर डेरा डाले हुए हैं और उसका सीधा कारण यह है कि जो टू-सी का मॉडल है करप्शन और कमिशन का उसकी वज़े से गुजरात की जंता ने भाजपा को चुना और लड़ने से पहले इस बार हरा दिया और हालत यह हो गई है कि लोगों को पैसे दे कर लेकर आना हमारे पास एक वीडियो और भी है आने वाले समय में उसको भी हम चलाएंगे एक दो दिन में जिसके अंदर बहुत सी चीज़ें ऐसी बट रही हैं जिनके उपर यहां पर बेहन हैं अब एक बहुत महतुकून विशे के उपर हम जाना चाहते हैं अभी हिमाचल का जब चुना हुआ तो उसके बाद इलेक्शन कमिशन ने एक नोटिफिकेशन पंदरा ज्यारा दो हजार बाइस को निकाला नोटिफिकेशन का नंबर है चार स 491 अब्लीक मीडिया पॉलिसी अब्लीक दो हजार बाइस और उसमें जो वाक्य है क्योंकि वो नोटिफिकेशन इंग्लिश में था मैं पहले इंग्लिश में पढ़ देता हूं All the media, electronic and print, are hereby advised not to publishize any such article program related to the dissemination of results during the prohibited period between 8 a.m. on 12th November 2022, Saturday. And 5.30 p.m. 5th November 2022, Monday, in the current general elections of the state legislative assemblies of Himachal Pradesh and Gujarat 2022, to ensure free and fair elections as stated above in the Commission's communication. Election Commission की खुद की ruling है और इससे पहले Supreme Court भी इस मामले में आगाह कर चुका है कि इस तरह के opinion, poll, surveys ये नहीं चलने चाहिए लेकिन दुरभार गे हैं कि इस तरह का खेल चल रहा है इस तरह के आकड़ों की fitting करके setting करके दिखाई जा रही है कि भाजपा एक तरफ से जीत रही है Congress एक तरफ से हार रही है और जितना प्रशाद आम आदमी party ने डाला है उसको भी कहीं न कहीं दिखाया जाए ताकि vote sharing बना रहे जिस आम आदमी के party के दो-दो candidates ये कहके पीछे हट गए चुनाव से कि भाजपा का vote नहीं कटना चाहिए हम भाजपा के पक्ष में आ रहे हैं उनको भी media जो है वो सीचे दिखा रहा है जब election commission ने अपने notification में कहा के साड़े पांच बजे पांच तारीक तक आप इस तरह की चीज़ें नहीं दिखाएंगे उसके बावजूद ये चीज़ें क्यों दिखाई जा रही है Congress Party Election Commission से इस मामले में जवाब चाहती है तमाम opinion poll जिन में दिखा रहा जाता है और उसमें इस तरह से सैटिंग करके बठाते हैं कि कोई सवाल ना उठाए हम आरोप लगाते हैं कि ये media channels psychological game play कर रहे हैं गुजरात की जनता के साथ और ये गुजरात की जनता को गुमरह करने का एक तरीका भाजपा ने ढूंडा है जब notification आ गया उसके बाद भी ऐसा क्यूं हो रहा है हम इसका उत्तर चाहते हैं कल मैं खुश स्वय में news channel पर यहीं river front से कर रहा था एक show तरेपन परसंट 15 परसंट 55 बाजपा को हर जाती का हर धर्म का 50 परसंट से उपर vote मिल रहा Congress को 30 से 35 में डालिए का कि Congress वालों को भी ना लगे 10-12 परसंट पर आम आदमी को fit कर दीजिए कल को कोई भी result आता कुछ भी आता है election commission की कोई जुम्मेवारी नहीं media channels तो अपना भाद जाएंगे अपने show करके इस तरह के show से अगर 2% भी vote का difference हो जाता है 2% vote का मतलब हो गया 12-15 लाख vote 12-15 लाख vote पूरे result को change कर सकती है और हम बार बार इस पर objection करते हैं Congress party पहले opinion polls के surveys पर debate में भी नहीं जाती थी हम फिर कहते हैं के नहीं हिंदुस्तान का मीडिया है पंडित नहरू ने इसको सुतंतरता दी है लेकिन इस सुतंतरता का धुरुप योग है इस तरह की सुतंतरता देश के लोगतंतर के लिए घातक है कुछ business houses, media houses को चला रहे हैं और वो business houses को बीजेपी फाइदा पहुचा थी बीजेपी का दबाव है उन business houses पर क्या आप इस तरह के show चलाईए यहां तक हद है तो नौइडा से आए हुए anchor यहां मंदिरों में खड़े होकर वोट आपने शोष कर रहे है जब candidate मंदिर में जाकर वोट नहीं मान सकता है media houses जान बूच कर मंदिर में घुम घुम कर घुम घुम कर जो काम बीजेपी चाहती है वो हो रहा है उपर और नीचे की पटियां जो हैं वो बीजेपी के रंग में कही ना कही रंगने का काम किया है मुझे याद हरियाना का चुना एक वोट सी वोटर सर्वे करके आता है 90 में से 83 सीटें उसने दिखाई 83 आई कितनी 40 बाट पर लेकिन आप सोचिए जो फ्लोटिंग वोटर है जो बीजेपी से नराज है साइकलोजिकल जो वार गेम है इलेक्षिन कमिशन इस पर ध्यान दे इलेक्षिन कमिशन घुटने ना टेके इलेक्षिन कमिशन की आज खुद की साथ दाव पर है मैंने पिछले प्रेस कॉंफेंस में 20 एक्जामपल दिये हमने तमाम कंप्लेंट की किसी कंप्लेंट पर कोई एक्शन नहीं होता है सरे आम पैसा बंट रहा है कहा है इलेक्शन कमिशन मेरे गुजराच के साथ ही सब ही जानते है ये एक मंत्री है पिछवी बार के इनका नाम है भूपेंदर चुडास्मा वर्षों के कोट में चलता रहा मैटर हाई कोट से हारे सुप्रीम कोट चले गए पांच साल निकाल के अपना टेन्यूर वापस चले गए अपने का क्या इलेक्शन कमिशन यही चाहता है कि दो-चार लोगों को केस चलते रहे बाद में और वो जीत कर चले जाए इलेक्शन कमिशन की साख दाव पर है बाइसो का सेंपल सर्वे लेकर आप देश की जंता को गुमराय कर रहे हैं गरीब थे अमीर थे कौन सीटाइमिंग पर लिया क्या कुशिशन एर था आपका क्या सवाल था हर चीज का महत तो है आप सवाल ही इसे डिजाइन करें जो बीजे पी के पक्ष की उतराते हो तमाम सवाल इस तरह के आते हैं जैसे अच्छा रखा जा सके वो सामने आए हमारोप लगाते हैं कि इस तरह के सर्वेश के पीछे कहीं मोटा पैसा तो नहीं चुपा हुआ है क्या नोट बंदी का पैसा यहां तो इस्तिमाल नहीं हो रहा है क्या मीडिया हाॉसिज दबाव में तो नहीं है होड लगी हुई है कौन भाजपा के नजदीक कितना दिखाएगा मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूँ कुछ चैनल्स हैं जिनके अंदर आपस में प्रतीस बढ़धा लगी हुई है कि शाम को डिबेट कैसे कितनी गंदी से गंदी की जाए किस तरह से भाजपा को पक्स दिखाकर उसको आगे दिखाया जाए 27 साल में भाजपाने गुजरात को जिस तरह से चुंसा है उसकी वास्ति पिक्चर ना जाए जंता तक महंगाई पर कोई बात ना हो महंगाई का सवाल ही ओपिनियन पोल में नहीं होना चाहिए ओपिनियन पोल में मोरवी का सवाल ही नहीं होना चाहिए लठा कांड का सवाल नहीं होना चाहिए कॉंगरेस पार्टी इलेक्शण टमिशॉन ऑफ इंडिया के पास थोड़ी देर में दिल्ली में भी हम कमप्लेंट दर्च करेंगे कि राइटिंग में करेंगे कि आप ही के नोटिफिकेशन का उलंगन यहां पर हो रहा है यह दुर्भाग्य पूर्ण इसका आप संग्यान ले आपकी साक्ता सवाल है अब आपके कोई भी सवाल है पूछें संभित पातरा जी इस पर भी पी सी करें एक बार कि कपिल मिश्रा ने दिल्ली की विधान सभा में मोदी जी के लिए क्या क्या कहा थी बहुत अच्छा रहेगा उन कर देंगे तो एक पी सी इस बार पर भी करें कि हार्दिक ने यमराज किसको कहा था फैकू किसको कहा था और भाजपा को कहा था कि हिंदू मुसल्मान हटा दीजे तो भाजपा नंगी नजर आती आज वो कैंडिडेट्स हैं गुमरा मत कीजिए गुजरात के मुद्दों पर बात कीजिए थे इनके विधान सबा के मैदान छोड़कर शटर डाउन करके भाग गए अब बीजेपी को खतरा होने लगा है बीजेपी चाहती है हम आदमी पार्टी कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं वो बातों में शब्दों में मीडिया में बनी रहे इसलिए इस तरह की बातें की जा रहे है गोपाल इटालिया ने क्या कहा क्या नहीं कहा कॉंग्रिस क्योरियेट करें किसी भी धर्म संपर्दाय का अपमान नहीं होना चाहिए कॉंग्रिस पार्टी का ऐसा मानना देश का बाद यह इतना दुर्भाग के नहीं है कि दोहजार पेंटालिस तक भी वो इस बातें करने लाइक रहेंगे चुटकारा मिल जाएगा दोहजार चौबिस के बाद हमने बहुत पहले पैचान लिया था उनको मेरे घालया और आसम के बॉर्डर पर लोग आपस में लड़ रहें गोलियां चल रही हैं और वहाँ यह गली-गली कूचे-कूचे घुम करूल-जूल-जूल बयान दे रहे ह हमने सुना हैं मोधी साब ने काफी अच्छी मेडिकल हेल्थ फैसिलिटीज बनाई हैं जाच करवाएं उनका को बाजपा इस तरह से बोल जाएंगे देश की जनता न्याय चाहती है देश के प्रधान मंत्री आपको बनाया था भाजबा का पंचायत का प्रचार मंत्री थोड़ी ना बनाया था देश की जनते में आपको गुकमरी के इंडेक्स पर देश नीचे जा रहा है डॉलर नीचे जा रहा है रुपा की कुलना में इस तरह से तमाम समस्चाएं मूब आ ही है आप केवल और केवल बोल पोस्ट रोज बदर पेशे ले जा रहा है पहले आप आये थी तो आपने गा था अर्बनी नक्षली डूड़ने आया हूं क्या दोगा मोदी साब आये थे जब हमने कहा साब एक सो साथ केस वाला यहां पर एक अर्बन नक्षली ले जा उसको अगले भाशन खता हूं उसके बाद वो टोपियां आ गई और पता नहीं क्या क्या आ गया फिर यूनिफॉर्म सिविल कोड आ गया फिर जंसन क्या कानून आ गया फिर दो हजार दो आ गया अरे भैश सताइस साल क्या आपकी सरकाल है यह बताओ ना हमने क्या किया बताओ लटा कान में कितने लोग तल दुबारा जहरी ली शराब से तीन लोग मर गयें उसके उपर उत्तर दो ना जब शराब बंदी है तो जहरी ली शराब कहां से आ गयार्वी क्यास के बच्चे के बैग में ड्रग्स कहां से आ रहा है ये बताइए ना चुनाओ के नेरेटिव को डेवियेट मत कीजिए हमने कहा सिंबॉलिक खड़गे साब ने कहा ये जिस तरह से बहुत चेहरों के साथ आदमी चलता है लेकिन हैंतार रावन का भी नहीं रहा था भाजपाईयों का भी नहीं रहे था गुजरात को वो टेकन फॉर ग्रैंटिड ले रहे हैं इस बार गुजरात से भाजपा तड़ी पाद क्या उसको मीडिया जिता हैं नहीं मैं नहीं कह रहा है कि मीडिया ने भाजपा को जिता है मैंने स्पेसिफिक एग्जामपल्स दी हैं कि जो चल रहा है हम उसकी बात कर रहे हैं कमिशन का नोटिफिकेशन है उसका उलंगन है हम उसकी बात कर रहे हैं हम बात कर रहे हैं कि मंदिरों में जाकर आंकर अगर आंकरिंग करेंगे दो-दो गंटे के शो तो आप किया कर रहे हैं इस सवाल यह निशाद मंदिर जाना नहीं जाना किसी का भी हक है मंदिर का फोटो पीछे लगा कर और एंकरिंग करना और वो भी गुजरात के चुनाओं में हमने नहीं देखा पहले कभी इस तरह से भावनाएं आप सुएम भी समझते हैं मैं भी समझता है सिधा मेरा आरोप है मीडिया चैनल्स या तो लालच में है कुछ या दबाओं में जो इस तरह का शो दिखाते हैं अरे 55 परसंट अगर भाजपा को सब जातियां सभी धर्म वोट दे रहे हैं आपके सर्वे में तो इलक्शन कमिशन को चिट्ठी लिख दीजे क्या चुनाओ ना बन करो 182 के 182 सीट बीजे पी जीत रहे हैं बारापार चौदर चौदर परसंट अगर वोट डिफरेंस है तो क्लीन स्वीप हो जाएगा इस सफर लोज़िस हो सकता राजसाबा जाने के अपने रास्ते खोज रहे हो लेकिन गुजरात की जंता को गुमरा मत कीजी क्या हमने उनको रावण नहीं का सिंबॉलिक है रावण के दस मुह है रावण की तरह अलग-अलग बातें मत कीजी कहा जाता मोदी जी ने अपनी सांसत सहयोगी सांसत को शुरूपन कहा किसी मीडिया चैनल की हिम्मत हुई किसी बीजेपी वाले से सवाल पूछ ले क्या वो ठीक था साड़े-ाठ साल बात भी सवालों के जवाब हम ही देंगे जर्सी बचडा और पतनी क्या-क्या कहा पचास करोल की गर्फरेंड और देश के प्रधान मंतुरी को शोभा देता है एडियार की रिपोर्ट दिखाईए किस तरह से किस-किस चब्दावली का इस्तिमाल हुआ है वास्त्रित्ता के धरापल पर चुनाव होना चाहिए हम मीडिया का सम्मान करते हों लोक्तंत्र का चौथा स्थम्म है और डरिये मत अब जी आपने ये जो वीडियो के बारे में जब भास्ता को बुच्छा को खलतका ने गुना कि टेक्नोलोजी को यूज करके इनका जो भरजी ट्रिक्स डिपार्टमेंट है वो काम करता अभी चार दिन पहले भारत जुड़ो यात्रा में कॉंग्रिस पार्टी जिन्दाबाद के नारे लगे उसको चला दिया पाकिस्तान जिन्दाबाद के नारे एफ पाई यार हुई तो भाग खड़े हुए सब उस दिन भी एक मीडिया चैनल एक नॉइडा की टीम आई हुई थी वो यहां रिवर फ्रेंट पर उस पर पूरा शो करके गए मीडिया के साथियों का भी बदफर्द बनता है कि अगर कोई चीज है तो उसकी जांच पर्ताल कर ली जाए उसके बाद उसको चलाया जाए केबल कैमपेइन में नहीं केबल कैमपेइन में नहीं घर घर में इस तरह से जब से भाजपा का शाशन आया है वाइलेंस इन्होंने सब लोगों के बीच में गुसा दिया एक पढ़ाने वाला ध्यापक क्लास में बैठे हुए एक बच्चे को टेरिस्ट कह रहा है आप क्या नीम डाल कर जा रहे हैं केबल सत्ता गुजरात हार रहे हैं हार जाहिए न क्या आफ़त है उम्रे को मानों की संख्या लगता काफी जादा है यहाँ झाल